क्या आप भी अपने chest का साइज बड़ा करना चाहते हो, वो भी घर पर बिना किसी इक्विपमेंट के, तो बिल्कुल सही जगह पर आए हो, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसी एक्सरसाइजेस जो Upper Middle और Lower Chest तीनों को टारगेट करेगा। हम लड़कों को chest बनाकर किसी को पटाना नहीं है, हमें फौज में भर्ती होना है। हमें अपना chest का साइज इसलिए बढ़ाना है ताकि हमारा फौज में सिलेक्शन हो जाए। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं जिनका सिलेक्शन पहले नहीं हो रहा था क्योंकि उनका chest का साइज सही नहीं था। एक या दो इंच के कारण भाई लोगों का सिलेक्शन नहीं होता है, एक एक साल लोगों के बर्बाद हो जाते हैं इस चक्कर में। तो जिन लोगों का पहले सिलेक्शन नहीं हो रहा था, मैं गया उनके पास, उनसे मिला, उनके प्रॉब्लम को समझा ध्यान से, और फिर मैंने उनको जो एक्सरसाइजेस बताए सेम टू सेम आपको भी वही बताऊंगा। उनका सिलेक्शन अभी हो गया है, बारी आपकी है। अगर आप फौज में भर्ती होना चाहते हो, अगर आप सिलेक्शन चाहते हो ना, तो ये वीडियो देखते रहना, क्योंकि ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ एक महीना मांग रहा हूँ। इस एक महीने के अंदर अंदर ना आपको रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन मेरी एक शर्त है दोस्त, आपको हिलाना बंद करना पड़ेगा। मैं अपनी तरफ से सौ फीसदी लगा दूंगा, जान लगा दूंगा, आपका chest का साइज बड़ा हो जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि आपको भी वही करना होगा जो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और ध्यान रहे, उस शर्त को मत भूलना, क्योंकि सारा खेल वहीं से शुरू होगा। अब बात करते हैं उन पांच एक्सरसाइजेस के बारे में जो हंड्रेड परसेंट आपका chest का साइज बड़ा कर देगा। पांच एक्सरसाइजेस बताऊंगा। जो पहली exercise है ना, उसको बोलते हैं नॉर्मल पुशअप। हम सबको नॉर्मल पुशअप लगाना आता है, राइट? लेकिन अक्सर कहीं ना कहीं हम टेक्निक में गलती कर देते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जल्दी जल्दी पुशअप लगाते हैं। भाई क्या दिखाना चाहते हो? फॉर्म खराब होती है उससे, सिर्फ इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। आपको पुशअप जब भी लगाना हो आराम से लगाएं पुशअप, ताकि आपको मैक्सिमम रिजल्ट मिल सके। पूरा नीचे जाना है और फिर पूरा ऊपर आना है। जितना आराम से धीरे धीरे करोगे उतना आपका chest का मसल एक्टिवेट होने लगेगा और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नॉर्मल पुशअप के आपको तीन सेट्स लगाने हैं और बारह रिपीटेशन इसके करने होंगे। अब बात करते हैं अपने दूसरे exercise की, जिसको आप कहीं पर भी परफॉर्म कर सकते हो। इसको बोलते हैं इंक्लाइन पुशअप। इस exercise में आपको अपने हाथों को किसी ऊंची जगह पर रखना होता है, इस तरह से। इंक्लाइन पुशअप की खास बात यह है कि ये आपके Lower Chest को टारगेट करता है। इस exercise के आपको तीन सेट्स लगाने हैं और बारह रिपीटेशन करने होंगे। अब बात करते हैं अपनी तीसरी exercise की। इसको बोलते हैं डिक्लाइन पुशअप। जिस प्रकार से इंक्लाइन पुशअप Lower Chest को टारगेट करेगा, उसी प्रकार से डिक्लाइन पुशअप Upper Chest को टारगेट करता है। इस exercise में आपको अपने पैरों को किसी ऊंची जगह पर रखना होता है। इसकी और एक अच्छी बात है कि ये आपके एंटीरियर डेल्टॉइड्स को भी टारगेट कर देता है। इसके आपको तीन सेट्स लगाने होंगे, बारह रिपीटेशन रहेगा। दोस्तों अगर बात करें चौथी नंबर exercise की, तो इसको बोलते हैं वाइड ग्रिप पुशअप।
जैसा कि आप देख सकते हो, इसमें अपने पैरों को जोड़ना होगा और अपने हाथों को ना खोल लेना। वाइड ग्रिप पुशअप की खास बात यह है कि ये आपका आउटर chest बहुत जल्दी ग्रो करवाएगा। इसके भी आपको तीन सेट्स लगाने होंगे और 12 से 15 रिपीटेशन लगा सकते हैं आप। अब बात करते हैं एक सबसे ज़रूरी exercise की, इसको बोलते हैं क्लोज ग्रिप पुशअप। इस exercise में आपको अपने हाथों को बिना किसी गैप के ज़मीन पर रखना होता है। बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स भी इसी exercise का इस्तेमाल करते हैं अच्छी कटिंग लाने के लिए अपने इनर chest में। इसके भी आपको तीन सेट्स लगाने होंगे। जितना रिपीटेशंस लगा सकते हो आपकी कैपेसिटी के अनुसार लगाओ, बाकी आप बारह रिपीटेशन लगा लेना एटलीस्ट। ये रही वो पांच exercise जिससे कि आपका chest का साइज बड़ा हो जाएगा, आपका सीना चौड़ा हो जाएगा। तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर लिखें कि आप कब से ये पांच exercise लगाना शुरू कर रहे हो। और ध्यान रहे मेरी शर्त, क्या बोला था मैंने, कमेंट सेक्शन में एक बार फिर से ज़रूर बताना। हेल्थ और फिटनेस रिलेटेड करेक्ट और जेन्युइन इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस और भी लाता रहूंगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और उनको भी चैलेंज दें कि भाई chest बनाते हैं, चल अब मिलकर। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।